नमस्ते दोस्तों, welcome back to VUSport। ये प्रीव्यू है लंका विमेन और विंडीज विमेन के लास्ट और फाइनल टी ट्वेंटी मैच का। After three ODIs in first T twenty international, finally Windies एक मैच जीत कर आ रहे हैं। Second T twenty match West Indies ने जीता। 19 of the last 25 battles West Indies ने ही जीती हैं एंड फाइनली अपना डोमिनेंस इन्होंने दिखाया। अगर बात करें अब इस सीरीज़ की तो वन वन सीरीज़ हो गई है एंड जो भी ये वाला मैच जीता है वो ये सीरीज़ जीत जाएगा। हेली मैथ्यूज ने कमबैक किया टी ट्वेंटी सीरीज़ में एंड फाइनल जो दो ओडीआई से वो खेलते हुए नहीं दिखी थी एंड उनकी कमी काफ़ी महसूस हुई थी विंडीज़ टीम को and now that she is back, they're also back to their winning ways. Exciting battle होने वाला है ये, क्योंकि करंट अगर फॉर्म देखी जाए तो श्रीलंका की अच्छी है, but head to head battle देखा जाए तो वेस्ट इंडीज़ का अच्छा है। सीरीज़ भी वन वन पे टाइड है, तो अब देखना होगा कि कौन ये सीरीज़ जीतता है। प्रॉबल इलेवेंस की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आपको खेलते हुए दिखेंगी विश्मी गुनारत्ने, चमारी अट्टापट्टू, हर्षिता मडावी, कविशा दिलहारी, हसीनी परेरा, नीलाक्षी डिसिल्वा, नुथियांगना इनकी विकेट कीपर, सचिन निसंसाला, अमा कंचना, काव्या कविंदी और आइनोशी फर्नांडो। अगर वेस्ट इंडीज़ की बात करें तो Hayley Matthews, Stafanie Taylor, Kyna Joseph, Chedean Nation, Shemaine Campbelle, Aaliyah Alleyne, Chinelle Henry, Afy Fletcher, Cherry Ann Fraser, Shamilia Connell और करिश्मा रैम हैरक आपको खेलते हुए दिखेंगे। वेन्यू की बात करते हैं दोस्तों तो सेम वेन्यू पे ही होगा ये वाला मैच भी, महिंदा राजपक्षे इंटरनेशनल स्टेडियम में, जहाँ पे पहले दो टी ट्वेंटीज़ हुए and average first inning score रहा है 112 का एंड दोनों बारी जिस टीम ने चेस किया है वो जीती है। पेस वर्सेस स्पिन की बात करें अगर हम तो यहाँ 34% ओवर्स डाले हैं पेसर्स ने, बट काफ़ी कम उससे विकेट्स निकाली हैं। स्पिनर्स काफ़ी डोमिनेट किए हैं, स्पिन फ्रेंडली कंडीशंस रही हैं। 66% ओवर्स डाले हैं स्पिनर्स ने एंड 81% विकेट्स निकाली हैं। चलते दोस्तों रिकॉर्ड्स इन डब्ल्यू टी ट्वेंटीज़ की तरफ इस साल के। पहले हम देखेंगे कि श्रीलंका के बैटर्स में किसने बेटर परफॉर्मेंस दी है, तो यहाँ पे चमारी अटापट्टू ने 582 रन्स बना दिए हैं 24 इनिंग्स में, एक सेंचुरी भी लगाई है इस साल। विश्मी गुनारत्ने ने 46 की एवरेज से 371 रन्स बनाए हैं 12 इनिंग्स में। हर्षिता मडावी ने 27 की एवरेज से 215 रन्स बनाए हैं 9 इनिंग्स में। बात करें इनके बॉलर्स की तो अटापट्टू की ही है सबसे ज़्यादा विकेट्स, 25 विकेट्स निकाली हैं 24 इनिंग्स में 18 की स्ट्राइक रेट से। आइनोशी फर्नांडो ने निकाली हैं 15 विकेट्स इन स्ट्राइक रेट काफ़ी अच्छा रहा है, एवरी 15-16 बॉल्स विकेट्स निकालते हुए दिखी हैं। कविशा दिलहारी के नाम में 13 विकेट्स 11 इनिंग्स में एंड उदेशिका प्रबोधनी ने 9 विकेट्स निकाली हैं एंड सुगंधिका कुमारी और अचीनी कुलुसिया के नाम है 7-7 विकेट्स। वेस्ट इंडीज़ के बैटर्स में हेली मैथ्यूज के नाम है सबसे ज़्यादा रन, 444 रन, साढ़े चार सौ आसपास रन बना दिए हैं 16 इनिंग्स में, चार बारी हाफ सेंचुरी इस साल लगा चुकी हैं। शमाइना कैम्बेल ने 24 की एवरेज से 262 रन बनाए हैं 12 इनिंग्स में।
बात करें स्टेफनी टेलर की तो इनकी एवरेज काफ़ी अच्छी रही है, 45 की एवरेज से आठ इनिंग्स में 181 रन ये बना चुकी हैं। वेस्ट इंडीज विमेन बॉलर्स की अगर मैं बात करूं तो एफी फ्लेचर ने 12 इनिंग्स में 18 विकेट्स ली हैं 15 की स्ट्राइक रेट से। हेली मैथ्यूज ने 16 इनिंग्स में 15 विकेट्स ली हैं 21 की स्ट्राइक रेट से। करिश्मा रामहैरक 11 विकेट्स ले चुकी है एंड इसके अलावा आलिया अलेन और शनेल हेनरी के नाम है 9-9 विकेट्स। चलते दोस्तों बेस टीम में जो हम बनाएंगे Fantasy Akhada पे, जहाँ पे चल रहा है लोएस्ट कमीशन, यानी कि entry fee on Fantasy Akhada head to head contest में और स्मॉल लीग्स में काफ़ी कम होती है कंपेयर टू बाकी प्लेटफॉर्म्स। तो यहाँ जो आप पैसे बचाओगे those are as good as your winnings. तो Fantasy Akhada पे खेलना शुरू कर दो, लिंक है पिन कमेंट में, डिस्क्रिप्शन में, अलॉन्ग विद VUSport app का भी लिंक, वो भी पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड जहाँ पे आपको मंथली पैक मिलेगा टू नाइन नाइन रुपीज़ का केवल। एंड नेक्स्ट मंथ भर के लीग स्टार्ट होने वाली है। वर्ल्ड कप खत्म हो गया तो क्या हुआ, आपके पास है एल पी एल, आपके पास है टी एन पी एल, एम एल सी, बहुत सारी लीग्स हैं। तो जल्दी से हमारा मंथली पैक आप ले लो। VUSport ऐप का लिंक भी पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में।
ये लोएस्ट कमीशन के फर्जी दावे बहुत जगह सुने होंगे, है ना? पर कभी इंडिया के fantasy sports का असली अखाड़ा देखा है? वहां पे टीम बनाई है? आओ खेलो Fantasy Akhada पर, खुद देखो लोएस्ट कमीशन और हाईएस्ट अर्निंग क्या होती है। जल्दी Fantasy Akhada app download करो और जीतो।
बेस टीम में चलते हैं दोस्तों, तो यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन में शमाइना कैम्बेल के साथ जाएंगे। कैम्बेल बैटिंग कर रही है नंबर तीन चार पे, अनुथ्यांगना काफ़ी नीचे बैटिंग कर रही है तो ऑटोमेटिक चॉइस रहेंगी। ऑल्सो वाइस कैप्टन है अपनी टीम की एंड कोशिश करेंगे कि इस मैच में कुछ रन से बना सकें एंड अपनी टीम को जिता सकें। बैटिंग से स्टेफनी टेलर को लेके जाएंगे वेस्ट इंडीज़ के साइड से, सबसे एक्सपीरियंस प्लेयर है अपनी टीम में, 120 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स खेल चुकी हैं एंड एवरेज फिर भी 35 का है ओवरऑल इनका। अपनी टीम को विक्ट्री की तरफ लेकर गई लास्ट मैच में अनबीटन 28 रन्स बनाकर आ रही हैं, जो कि एक रेन अफेक्टेड मैच था। एंड अब अगर इनका एवरेज की बात करें हेड टू हेड में तो 22 टी ट्वेंटीज़ में इन्होंने 44 की एवरेज से रन्स बनाए हैं एंड सात फिफ्टी श्रीलंका के अगेंस्ट लगा चुकी है। नेक्स्ट होंगी Vishmi Gunaratne, leading run scorer है थ्री मैच ओडीआई सीरीज जो भी हुई थी वहां पे, and currently T twenty series में जॉइंट लीडिंग रन स्कोरर है along with Hayley Matthews. Consistent रही हैं अपनी परफॉर्मेंस के साथ, चाहे ओडीआई सीरीज हो या टी ट्वेंटी सीरीज हो, एंड इसलिए यहाँ पे हम इन्हें डेफिनेटली बैक करेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में तीन आंख बंद करके जो आपकी पिक्स हो जाएंगी, बिल्कुल must have picks, safest picks, in fact safest captaincy picks भी जो रहेंगी वो रहेंगी आपकी हेली मैथ्यूज, चमारी अटापट्टू, कविशा दिलहारी, तीनों ही ऑफ ब्रेक बॉलर भी हैं। बैटिंग में भी टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करती हैं, बॉलिंग से फुल कोर्ट ऑफ ओवर्स डालती हैं, डबल फैंटेसी पॉइंट्स आपको देकर जाएंगी बैटिंग से भी और बॉलिंग से भी। बात करते हैं अब बॉलिंग सेक्शन की दोस्तों, तो यहाँ एफी फ्लेचर है पहली जो हमारी पिक रहेगी, जो कि लेग ब्रेक बॉलर है वेस्ट इंडीज़ की। फर्स्ट मैच में टू फोर लेकर आ रही है, सेकंड टी ट्वेंटी मैच में फोर फोर लेकर आ रही है, एब्सोल्युटली अनप्लेबल लगी हैं। श्रीलंकन बैटर्स काफ़ी अच्छे से इन्हें खेल नहीं पाए। अगर बात करें इनके दस टी ट्वेंटीज़ की श्रीलंका के अगेंस्ट, तो अब सोलह विकेट्स इनके नाम हो गई हैं, प्लस रन्स भी बना सकते हैं लोअर डाउन दी ऑर्डर।
नेक्स्ट आइनोशी फर्नांडो को लेके जाएंगे, ऑफ ब्रेक बॉलर हैं अपनी टीम की। थ्री फोर लेकर आ रही है first game of the series में। लास्ट मैच में ऑल दो विकेट इनको नहीं मिली है क्योंकि दोनों जो ओपनर्स थे हेली मैथ्यूज और Stafanie Taylor majority of the innings खेल गए, बट इन्होंने बॉलिंग अच्छी करी, टाइट लेंथ पे करी एंड इकोनॉमिकल भी करी। इस साल की अगर बात करें तो 15 की स्ट्राइक रेट इनकी रही है, कंसिस्टेंट विकेट टेकर रही है अपनी टीम के लिए, इसलिए हम बैक करेंगे इन्हें अपनी बेस टीम में। लास्ट पिक जो लेके जाएंगे बेस टीम में वो है Aaliyah Alleyne, right arm pacer हैं वेस्ट इंडीज़ की, नंबर छः पे बैटिंग कर रही हैं, बॉलिंग भी कंसिस्टेंटली अच्छी कर रही हैं हर गेम में, तो बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको कॉन्ट्रीब्यूशन ये दे रही हैं, इसलिए एक सेफ पिक बन जाएंगी। लास्ट गेम में कपल ऑफ ओवर्स ही इन्होंने डाले, केवल पाँच रन दिए, बट डेथ में आपको बाद में बॉलिंग करते हुए दिखती, but because it was a rain affected match तो इनकी बॉलिंग पूरी नहीं हो पाई। बैटिंग से भी इनफैक्ट लास्ट मैच में कंट्रीब्यूशन किया, पंद्रह रन बनाकर आ रही हैं and she was the one who took her team over the line. तो यहाँ पे आलिया अलेन भी हमारी सेफ टीम में रहेंगी। तो दोस्तों ये बन गई हमारी बेस टीम। जहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन में शमाइना कैम्बेल, बैटिंग सेक्शन में Stafanie Taylor, Vishmi Gunaratne, allrounder section में Hayley Matthews, Chamari Athapaththu, Kavisha Dilhari and bowling section में एफी फ्लेचर, आइनोशा फर्नांडो और आलिया अलेन को लेके जाएंगे। सिनेरियो वाइज अगर मैं टीम बनाऊं, अब अगर श्रीलंका विमेन पहले बैटिंग कर रही है तो आप उनका एक एक्स्ट्रा बैटर हसीनी परेरा को बैटिंग सेक्शन में रख सकते हो। हर गेम में बीस तीस रन आपको बनाकर देख रही है एंड बैटिंग फर्स्ट करते हुए she is likely to face more deliveries compare to batting second. Batting second उनकी परफॉर्मेंस डिपेंड करेगी कि उनका टॉप ऑर्डर कैसा परफॉर्म करता है और उनको कितना चांस मिलता है बैटिंग करने का, इसलिए उस सिनेरियो में थोड़ी रिस्की हो जाती है, बट बैट फर्स्ट आप डेफिनेटली इन्हें बैक कर सकते हो। लास्ट मैच की भी अगर मैं बात करूँ तो इनके पास काफ़ी अपॉर्चुनिटी थी बैटिंग फर्स्ट करते हुए, ईजिली सात ओवर्स फाइनल के खेल सकती थी, बट वहाँ बारिश हो गई, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस मैच में इनको मौका मिलेगा बैटिंग फर्स्ट करते हुए। बॉलिंग सेक्शन से लेके जाएंगे सचिनी निसंसाला को, जो कि है श्रीलंका की लेफ्ट आर्म स्पिनर। ऑल्दो जो विंडीज वुमेन है उन्होंने 99 रन चेज डाउन कर लिया था, बट एक विकेट उनकी गिरी थी जो कि इन्होंने ही निकाली थी। एंड इसके अलावा पिच स्लो है, हेल्प कर रही है स्पिनर्स को, एंड इसलिए अच्छी पिक ये बन जाएंगी स्पेशली इन दिस सिनेरियो, क्योंकि अगर आप इनका रिकॉर्ड भी देखोगे विमेंस टी ट्वेंटीज़ में टिल डेट, बॉलिंग सेकंड इन्होंने बेटर परफॉर्मेंस दी है, आठ इनिंग्स में आठ विकेट्स निकाली हैं। तो दोस्तों ये बनेगी हमारी टीम जब श्रीलंका वुमेन पहले बैटिंग कर रही है तो विकेट कीपिंग सेक्शन में आपके रहेगी शमाइना कैम्बेल ही, बैटिंग सेक्शन में स्टेफनी टेलर, विश्मी गुनारत्ने के साथ हसीनी परेरा के साथ जा सकते हो आप। आपका ऑलराउंडर सेक्शन सेम रहेगा, Hayley Matthews, Chamari Athapaththu, Kavisha Dilhari and bowling section में एफी फ्लेचर, आइनोशी फर्नांडो, आलिया अलेन और साथ साथ सचिनी निसंसाला को लेकर जाएंगे। दूसरे सिनेरियो की बात करते हैं जहाँ वेस्ट इंडीज वुमेन पहले बैटिंग कर रही है, तो यहाँ बैटिंग सेक्शन में आप हर्षिता मडावी के साथ जा सकते हो, जो कि नंबर तीन पे बैटिंग कर रही है श्रीलंका के लिए। अनबीटन 44 बनाए फर्स्ट ओडीआई में एंड इसके अलावा फर्स्ट टी ट्वेंटी में भी 35 बनाकर आ रही है, दोनों ही चेस करते हुए इन्होंने बनाया था।
क्रूशियल पोजीशन नंबर तीन पे बैटिंग करती है एंड ईदर सिनेरियोज में इनको बैटिंग का मौका अच्छा खासा मिलना चाहिए। पर अगर आप इनका रिकॉर्ड देखोगे तो चेस करते हुए इनका इस साल का रिकॉर्ड फार सुपीरियर रहा है। बैट सेकंड करते हुए 139 रन बनाए हैं 46 की एवरेज से, जो कि गिर के काफ़ी पुअर हो जाता है बैट फर्स्ट करते हुए। बॉलिंग सेक्शन में आप करिश्मा रैम हैरक के साथ जा सकते हो। वेस्ट इंडीज़ की ऑफ ब्रेक बॉलर है। फर्स्ट टी ट्वेंटी में एक विकेट निकाली जो कि बॉलिंग सेकंड आई थी। लास्ट गेम में जरूर विकेट लेस गई जो कि बॉलिंग फर्स्ट था। With Athapaththu, Madavi and Perera being three left-handed batters in their top six itself, एक ऑफ ब्रेक बॉलर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपकी टीम में। आप इन्हें ईदर सिनेरियो में भी लेके जा सकते हो। आप दूसरे सिनेरियो में हसीनी परेरा या फिर निसंसाला में से किसी एक को ड्रॉप करके करिश्मा रैम हैरक को भी रख सकते हो। बट अगर आप इनका रिकॉर्ड देखोगे वुमेन्स टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स में इस साल, तो बॉलिंग फर्स्ट दो ही गेम्स खेले, एक विकेट निकाली थी, बॉलिंग सेकंड चार इनिंग्स में पांच विकेट्स निकाली हैं। बट लाइक I said, आप इन्हें ईदर सिनेरियो में लेकर जा सकते हैं। तो दोस्तों ये बनेगी हमारी टीम जब वेस्ट इंडीज पहले बैटिंग कर रही है तो विकेट कीपिंग सेक्शन में कैम्बेल ही, बैटिंग सेक्शन में along with Vishmi Gunaratne and Stafanie Taylor हम यहाँ पे हर्षिता मडावी को भी लेके जाएंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में हेली मैथ्यूज, अटापट्टू दिलहारी एंड अगर मैं बात करूँ आपके बॉलिंग सेक्शन की तो हम लेके जाएंगे एफी फ्लेचर को, आइनोशी फर्नांडो को, आलिया लेन को और करिश्मा रैम हैरक को। अब अगर मैं ग्रैंड लीग पिक्स की बात करूँ दोस्तों इस मैच में तो आमा कंचना एक अच्छी ग्रैंड लीग पिक बन सकती हैं। इसके अलावा वेस्ट इंडीज से जो आपकी ऑलराउंडर सेक्शन में लिस्टेड है कायना जोसेफ के साथ भी आप जा सकते हो in your grand leagues in your multiple teams. But आपको पता है जो फाइनल स्मॉल लीग की टीम है and twenty grand league combination इस मैच के आपको मिलेंगे VUSport की ऐप पर ही। तो ऐप डाउनलोड करना मत भूलिएगा, लिंक है पिन कमेंट में, डिस्क्रिप्शन में। एंड अगर आप लिंक यूज़ करके ऐप डाउनलोड करते हैं या हमारा रेफरल कोड यूट्यूब 24 यूज़ करके, तो आपको हो सकता है मिल जाए नेक्स्ट सेवन डेज का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हर रोज़ हम तीन लकी गिव अवे विनर्स डिसाइड करते हैं जिन्हें मिलता है वीकली सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री में। ये है कल के लकी तीन गिव अवे विनर्स एंड आप भी इनमें से हो सकते हो। कुछ नहीं करना है, जो नीचे लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, पिन कॉमेंट में, या फिर हमारा रेफरल कोड यूज़ करके आपको VUSport ऐप की लिंक डाउनलोड करनी है। सेफेस्ट कैप्टनसी चॉइसेस पे चलते दोस्तों, तो यहाँ पे सेफेस्ट कैप्टनसी चॉइसेस रहेंगी Hayley Matthews, Chamari Athapaththu and Afy Fletcher. And differential captaincy picks में आप जा सकते हो कविशा दिलहारी और विश्मी गुनारत्ने के साथ। तो दोस्तों ये था हमारा आज का preview. One off test match भी है इंडिया और साउथ अफ्रीका विमेन के बीच में, उसका प्रीव्यू भी आपको मिल जाएगा VUSport पर ही। मैं आपसे जल्द मिलूंगी नेक्स्ट फैंटेसी प्रीव्यू के साथ। Thank you so much.